HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे Exercise 14.1 के लिए क्वेश्चन नंबर 4। क्या कह रहा है? 3 coins are tossed once, 3 coin toss करना है आपको, ठीक है। तो जो टेम, अ, जो टोटल सैंपल स्पेस बनेंगे वो क्या बनेंगे आपके पास? H H H H T T T T, ठीक है, H H T T H H T T H T H T H T H T, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। ये आपके पास क्या हो गया, सैंपल स्पेस हो गया। टोटल आपके पास 8 आउटकम्स निकल के आ गया। अब देखो आप let A denote the event, अब ए जो इवेंट्स है उनके नंबर लिख लेते हैं। 3 हेड्स शोज, 3 हेड शो करने चाहिए, यानी H H H. B denote the event, 2 heads and 1 tail show, दो तो हेड होने चाहिए और एक टेल होना चाहिए, तो दो head, 2 heads and 1 tail, 2 head and 1 tail, 2 head and 1 tail, ठीक है, बस ये केसेस बनेंगे। अगला देखो ए बी हो गया, सी पर आ जाओ। C denote the event 3 tail shows, D denote the event a head shows on first coin. क्या कह रहा है? A head shows on the first coin. First coin पर आपके पास क्या शो होना चाहिए? हेड शो होना चाहिए। फर्स्ट कॉइन पर हेड होना चाहिए, बाकी पीछे कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा उससे। तो a head shows on first coin, तो हेड देखो फर्स्ट कॉइन पर कहाँ कहाँ शो कर रहा है, यहाँ भी शो कर रहा है, ठीक है, और किस पे कर रहा है, एच एच टी पर भी कर रहा है, और कहाँ कर रहा है, एच टी एच पर भी कर रहा है, और एच टी, इन सब पे हेड फर्स्ट टाइम पे कर रहा है, बाकी सेकंड थर्ड पे क्या कर रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। तो देखो क्या बोला है इसने, which events are mutually exclusive है, तो फर्स्ट केस आपको म्यूचुअली का शो करना है ना। मैं एक मिनट एक और स्लाइड बना लेता हूँ, उसकी दोनों पे आधा आधा कर लेंगे सॉल्व, ठीक है। म्यूचुअली सबसे पहले ए का देखो, ए और बी का देखो, ए और बी में कुछ कॉमन है क्या? नहीं है कॉमन, ये लो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। फिर ए का सी के साथ देखो, है क्या म्यूचुअली एक्सक्लूसिव? बिल्कुल है। फिर ए का डी के साथ देखो, नहीं है सर, नहीं है, ठीक है। अगला अब आ जाओ बी पर, बी का देखो सी के साथ, बी का देखो सी के साथ म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है क्या? हाँ है। बी का देखो डी के साथ, बी का देखो डी के साथ, आ, यहाँ पर ये भी कॉमन आ रहा है इसमें, तो ये भी नहीं है।
बी का हो गया। अब सी का किसके साथ? डी के साथ। सी का डी के साथ है क्या? ये भी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। तो देख रहे हो आप कौन कौन से म्यूचुअली एक्सक्लूसिव निकल के आए। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर इवेंट्स, चेंज कर लेते हैं pen, events A and B comma A and C comma और B and C comma C and D are mutually exclusive. बताओ क्या समझ में नहीं आया यहाँ तक, क्लियर है यहाँ पे? तो ये म्यूचुअली हो गया आपके पास एक्सक्लूसिव। नेक्स्ट देखो, सेकंड केस देखो, सिंपल का। सेकंड कह रहा है सिंपल। अब आपको पता होगा सिंपल इवेंट अपन किसको कहते हैं, सिंपल जिसके अंदर ओनली वन इवेंट अकर हो रहा हो, तो ऐसा किस किस के अंदर है? ए के अंदर एंड सी के अंदर। सिंपल इवेंट किसमें? A and C have simple events. Third case देखो क्या कह रहा है, कंपाउंड। कंपाउंड इवेंट किसको कहते हो? जिसके अंदर वन से मोर आपके पास इवेंट होते हैं। तो यहाँ पे देखो वन से मोर है और यहाँ पर वन से मोर है, तो B and D are and D have compound events. Clear है यहाँ पे? तो ये होता है कंप्लीट आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर।